Hello everyone, welcome to my YouTube channel GS classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज हम अपने इस वीडियो में sociology के practice set को सॉल्व करेंगे। जो practice set है वो स्पेशली पीजीटी के अकॉर्डिंग बनाया गया है, लेकिन साथ ही आप या नेट का पेपर दे रहे हो sociology से, jrf का, या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर यानी sociology से रिलेटेड जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम है उन सभी के लिए यह वीडियो जो है वो बहुत ही यूजफुल होने वाला है एज ए practice set के रूप में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है, यह कथन किसका है? ऑप्शन नंबर ए है मैकाइवर एवं पेज, ऑप्शन नंबर बी है गिडिंग्स, ऑप्शन नंबर सी है गिलिन एवं गिलिन एंड ऑप्शन नंबर डी है दुर्खीम। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए मैकाइवर एवं पेज। यानी मैकाइवर एवं पेज का कथन है कि समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है, वे सामाजिक संबंधों के जाल को समाज मानते हैं। कौन? मैकाइवर एवं पेज जो हैं वो सामाजिक संबंधों के जो जाल हैं या जो सामाजिक संबंधों के जाल हैं उन्हीं को समाज मानते हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्री समाज का अध्ययन दो स्तरों में करते हैं, वो दो स्तर कौन-कौन से हैं? ऑप्शन नंबर ए है आदिम एवं आधुनिक, ऑप्शन नंबर बी है परंपरागत एवं आधुनिक, ऑप्शन नंबर सी है सूक्ष्म एवं बृहद एंड ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सूक्ष्म एवं बृहद। समाजशास्त्री समाज की अध्ययन को दो स्तरों में बांटते हैं, वो दो अध्ययन, अ, अ, दो स्तर कौन-कौन से हैं? पहले है सूक्ष्म और दूसरा है बृहद। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन समाजशास्त्र के विशेषात्मक संप्रदाय से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है टॉनीज, ऑप्शन नंबर बी है जिन्सबर्ग, ऑप्शन नंबर सी है Hobhouse and option number D है दुर्खीम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए टानीज। टानीज जो है समाजशास्त्र के विशेषात्मक संप्रदाय से संबंधित है। समाजशास्त्र जो है उसको मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। जो पहला है उसे स्वरूपात्मक व फिर विशिष्टात्मक संप्रदाय के नाम से जाना जाता है। वहीं दूसरा, दूसरा कौन सा है? दूसरा है समन्वयात्मक संप्रदाय। दूसरा है समन्वयात्मक संप्रदाय। जो पहला वाला है इसको इंग्लिश में बोलते हैं फॉर्मल स्कूल और दूसरा वाला है इसे सिंथेटिक स्कूल से स्कूल के नाम से जाना जाता है। सिंथेटिक स्कूल के सम, जो समर्थक हैं वो कौन-कौन से हैं? तो सोरोकिन, दुर्खीम, हॉबहाउस, गिन्सबर्ग, ये सारे जो हैं वो सिंथेटिक स्कूल के समर्थक माने जाते हैं। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वरूपात्मक समाजशास्त्र की अवधारणा किसने दी? ऑप्शन नंबर ए है टीबी बोटोमोर, ऑप्शन नंबर बी है बोगार्टस, ऑप्शन नंबर सी है George Simmel and option number D है सोरोकिन। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी जॉर्ज सिमेल।
जॉर्ज सिमेल के द्वारा स्वरूपात्मक समाजशास्त्र की अवधारणा नामक जो सिद्धांत है वो प्रस्तुत किया गया है। sociology का आप जो भी एग्जाम होता है, चाहे नेट, jrf, पीजीटी वगैरह जो भी असिस्टेंट प्रोफेसर, इसमें अवधारणा से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि को, कोई भी सोशियोलॉजिस्ट या फिर जो भी इंपॉर्टेंट सोशियोलॉजिस्ट हैं उनके द्वारा कौन सी अवधारणा दी गई है, इन सभी को इस वीडियो में कवर किया जाएगा। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा, जिसमें एक एक करके आपको लगभग सारी अवधारणाएं या फिर जितने भी बुक वगैरह से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सारे इसमें कवर करा दिए जाएंगे। साथ ही किस थिंकर के द्वारा कहाँ पर रिसर्च, स्पेशली मतलब अगर इंडियन थिंकर की बात करें तो किस थिंकर के द्वारा कहाँ पर या किस क्षेत्र में रिसर्च किया गया है, वो क्षेत्र भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे श्रीनिवास पूछता है, एम एन श्रीनिवास का जो रिसर्च क्षेत्र है वो कहाँ पर है, तो यह कर्नाटक के कुर्ग जनजातियों में अपना जो है अध्ययन करते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number C, George Simmel, जो कि स्वरूपात्मक समाजशास्त्र की अवधारणा दी है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन समाजशास्त्री शिकागो स्कूल से संबंध है? इसका राइट आंसर होगा option number A, A Small. A Small जो है ये शिकागो स्कूल से संबंध है। शिकागो संप्रदाय के संस्थापक ए स्मॉल, इनका पूरा नाम क्या है? एल्विन स्मॉल है। और ये अमेरिका में सर्वप्रथम अठारह सौ बयासी ईस्वी में, अमेरिका में सर्वप्रथम अठारह सौ बयासी ईस्वी में शिकागो विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना की। क्वेश्चन को ऐसे भी पूछा जा सकता है कि समाजशास्त्र विभाग की स्थापना किसने की, तो ए स्मॉल ने अठारह सौ बयासी ईस्वी में अमेरिका में की थी। बात करें अगर शिकागो संप्रदाय ने जो है विशेषता नगरीय समस्याओं के अध्ययन की ओर विशेष ध्यान दिया तथा अध्ययन पद्धति के रूप में पारिस्थितिकी विधियों का प्रयोग कर शोध अध्ययनों को नया आयाम दिया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक समाजशास्त्र का अभ्युदय किसके साथ संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत, ऑप्शन नंबर बी है कार्मिक प्रबंध सिद्धांत, ऑप्शन नंबर सी है मानव संबंध उपागम एंड ऑप्शन नंबर डी है संरचनात्मक उपागम सिद्धांत। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत। औद्योगिक समाजशास्त्र का अभ्युदय वैज्ञानिक प्रबंध सिद्धांत के साथ संबंधित है, जो कि कंपनियों के अंदर मानव संबंधों का अध्ययन करते हैं। यानी अगर समाजशास्त्र की बात पूछे कि समाजशास्त्र में किसका अध्ययन किया जाता है, तो समाजशास्त्र जो है समाज में रहने वाले व्यक्तियों का जो संबंध होता है, परस्पर संबंधों का अध्ययन किया जाता है। सम, जो समाज में जो भी व्यक्ति या फिर समूह में जो भी व्यक्ति रहते हैं उनके संबंधों का अध्ययन जो है समाजशास्त्र के द्वारा किया जाता है। लेकिन अगर बात की जाए औद्योगिक समाज, औद्योगिक मतलब जो इंडस्ट्री उद्योग से रिलेटेड हो, तो उद्योग में जो कंपनी के कर्मचारी हैं या फिर जो कर्म कंपनी के मालिक हैं, इनके बीच में किस तरह से रिलेशन पाया जाता है, उसका वैज्ञानिक सिद्धांत या उसका वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन ही औद्योगिक समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र के बारे में कौन सा कथन सही है? ऑप्शन नंबर ए है समाजशास्त्र एक विशिष्ट विज्ञान है। ऑप्शन नंबर बी है समाजशास्त्र एक व्यवहारिक विज्ञान है। ऑप्शन नंबर सी है समाजशास्त्र एक प्राकृतिक विज्ञान है। एंड ऑप्शन नंबर डी है समाजशास्त्र एक अमूर्त सैद्धांतिक विज्ञान है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी समाजशास्त्र एक अमूर्त सैद्धांतिक विज्ञान है। यानी समाजशास्त्र में समाज में रहने वाले लोगों के मध्य समाजों या संबंधों का अध्ययन किया जाता है। जैसे एक व्यक्ति या एक समाज या एक व्यक्ति एक समाज एक समाज के बीच में एक जैसे सम, कोई सोसाइटी है उसमें जो व्यक्ति रहते हैं उनके संबंधों का जो अध्ययन किया जाता है, इसको तो हम छू नहीं सकते ना कि इनके बीच में किस तरह से संबंध पाया जाता है। अगर छू नहीं सकते हैं तो ये किस तरह के संबंध है? ये अमूर्त संबंध है। तो समाजशास्त्र एक अमूर्त संवैधानिक सैद्धांतिक विज्ञान है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगस्त काम्टे द्वारा समाजशास्त्र नाम किस वर्ष दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत रिपीटेड है, यानी बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि अगस्त काम्टे द्वारा समाजशास्त्र नाम किस वर्ष दिया गया। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1838 ईस्वी को। अगस्त काम्टे द्वारा समाजशास्त्र का नाम वर्ष 1838 ईस्वी में दिया गया। अगस्त काम्टे जो है इन्हें फादर ऑफ sociology यानी समाजशास्त्र के पिता के रूप में भी माना जाता है। उन्होंने इस विषय की कल्पना ब्रिटेन की औद्योगिक क्रांति तथा फ्रांस की क्रांति से उत्पन्न सामाजिक समस्याओं के अध्ययन से किया। यानी फ्रांस की क्रांति का वो 1789 इस टाइम लगभग जो है फ्रांस इंग्लैंड में जो है औद्योगिक क्रांति व फ्रांस में फ्रांसीसी क्रांति के कारण ही वहाँ अगस्त काम्टे के द्वारा ऐसी स्थिति या फिर ऐसे सोशल चेंज इनको देखने के मिले जिसके जिसके चलते इनके द्वारा समाजशास्त्र की स्थापना की की गई। और समाजशास्त्र की स्थापना जो है इनका पहला सोशल फिजिक्स नाम से समाजशास्त्र को जाना जाता था, लेकिन बाद में वर्ष 1838 ईस्वी को अगस्त काम्टे के द्वारा इसका नाम जो है समाजशास्त्र दिया गया। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कब दिया गया ये भी पूछ सकते हैं और यह किसके द्वारा दिया गया, और अगस्त काम्टे को फादर ऑफ sociology के नाम से जाना जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को सामाजिक स्वरूप शास्त्र, सामाजिक शरीर क्रिया क्रिया विज्ञान एवं सामान्य समाजशास्त्र में विभक्त किया है? ऑप्शन नंबर ए है जिन्सबर्ग, ऑप्शन नंबर बी है दुर्खीम, ऑप्शन नंबर सी है Merton and option number D है सोरोकिन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी दुर्खीम। दुर्खीम ने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को सामाजिक स्वरूप शास्त्र, सामाजिक शरीर क्रिया विज्ञान एवं सामान्य समाज शास्त्र में विभक्त किया है। दुर्खीम जो है वो समाज को ही सर्वोपरि मानते हैं, यानी इनके द्वारा कहा जाता है जो समाज में पवित्र है, यानी दुर्खीम के द्वारा जितने भी थियरी दी जाती है उन सभी में ये समाज को सर्वोपरि मानते हैं। और इनका जो अध्ययन क्षेत्र है वो कहाँ पे, ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति में ये धर्म का अध्ययन करते हैं और पाते हैं कि जो धर्म है या ये या दुर्खीम एक प्रकार्यवादी थिंकर के रूप में जाने जाते हैं। प्रकार्यवादी थिंकर वो होते हैं जो समाज में जो जो भी कुछ मतलब जैसे धर्म हुआ, जाति हुआ, समाज में जो कुछ भी एग्जिस्ट कर रहा है उसका एक प्लस कार्य मतलब उसका एक पॉजिटिव कार्य, यानी एग्जाम्पल के रूप में ये धर्म को लेते हैं। धर्म को बताते हैं कि ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति में धर्म का जो है अध्ययन करते हैं और पाते हैं कि धर्म ये सामाजिक सामूहिकता का कारण है, यानी धर्म से समाज में एक अच्छा संबंध या फिर गुड रिलेशन बनता है। और जितने भी धर्म हुआ या फिर जो भी इनके द्वारा और सारी अवधारणाएं दी जाती हैं दुर्खीम के द्वारा, उस सभी जो है प्रकार्यवादी मतलब या सभी जो है सोसाइटी के लिए एक सोसाइटी को बांधने का काम करती है। इसलिए दुर्खीम एक प्रकार्यवादी सिद्धांत है। प्रकार्यवादी सिद्धांत को ऐसे मान सकते हैं जो धर्म है, जो धर्म हुआ, जाति हुआ और राज्य हुआ, जितने भी सोसाइटी में एग्जिस्ट करते हैं उनका सब का कुछ ना कुछ काम होता है, इसीलिए वो सोसाइटी में एग्जिस्ट करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र के क्षेत्र में नियमहीनता की अवधारणा का निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित में से विद्वानों के किस युग्म ने प्रयोग किया है? ऑप्शन नंबर ए है दुर्खीम एवं मर्टन, ऑप्शन नंबर बी है मार्क्स एवं वेबर, ऑप्शन नंबर सी है मर्टन एवं काम्ट एंड ऑप्शन नंबर डी है उपर्युक्त सभी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दुर्खीम एवं मर्टन। समाज की समाज की संरचना में ही नियमहीनता के गुण छिपे होते हैं। दुर्खीम एवं मर्टन इसके जो है प्रेरक हैं। अभी मैंने प, इसके पहले ही बताया था कि जो दुर्खीम है वो वो क्या मानते हैं, दुर्खीम इस समाज को ही सर्वोपरि मानते हैं और ये इन, इन, इनके द्वारा यह है कि समाज की संरचना में ही जो है वो नियमहीनता के गुण छिपे होते हैं। इसके समर्थक दो थिंकर कौन कौन से, एक है इमाइल दुर्खीम और दूसरे हैं मर्टन। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन समाजशास्त्र के पूर्व इतिहास से संबंधित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है राजनीति दर्शन शास्त्र, ऑप्शन नंबर बी है इतिहास का दर्शन शास्त्र, ऑप्शन नंबर सी है जैविक विज्ञान के सिद्धांत, ऑप्शन नंबर डी है सामाजिक और राजनीतिक सुधार आंदोलन एंड ऑप्शन नंबर डी है औद्योगिक क्रांति। ऑप्शन नंबर डी क्या है? औद्योगिक क्रांति। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई औद्योगिक क्रांति। औद्योगिक क्रांति समाजशास्त्र के पूर्व इतिहास से संबंधित नहीं है। अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध और उन्नीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में कुछ पश्चिमी देशों, विशेषकर इंग्लैंड में तकनीकी, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक स्थिति में काफी बड़ा बदलाव आया। इसे ही औद्योगिक क्रांति के नाम से जाना जाता है। यानी ये पूछ रहा है इसमें कि समाजशास्त्र के पहले की घटना कौन सी नहीं है, तो जो समाजशास्त्र समाजशास्त्र जो विषय है इसका मतलब इसकी शुरुआत और फ्रांस की क्रांति और इंग्लैंड की क्रांति, ये तीनों लगभग साथ की घटनाएँ हैं, इसीलिए पूछा गया है। बाकी के जो है इसके पूर्व के हैं, यानी समाजशास्त्र नवीनतम विज्ञान के रूप में माना जाता है, राजनीति, दर्शन शास्त्र, इतिहास, ये सब पहले के हैं, लेकिन समाजशास्त्र जो कि नवीनतम विज्ञान के रूप में इसको स्थापित किया गया है, उस टाइम औद्योगिक क्रांति और फ्रांस की क्रांति जो कि 1789 में हुआ था, उसी टाइम जो है वहाँ के यूरो, स्पेशली यूरोप कॉन्टिनेंट के जो भी सोशल चेंज थे उनको देखते हुए सबसे पहले काम्टे के द्वारा sociology या फिर समाजशास्त्र की अवधारणा दी गई थी। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन समाजशास्त्र के उद्भव के बौद्धिक स्रोत माने जाते हैं? ऑप्शन नंबर पहला है फ्रांसीसी क्रांति, दूसरा है औद्योगिक क्रांति, तीसरा इतिहास का दर्शन और चौथा है सामाजिक सर्वेक्षण। चौथा क्या है? सामाजिक सर्वेक्षण। इसमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग है, पहले में है दूसरा तीसरा, दूसरे में है पहला और दूसरा, तीसरे में है ऑप्शन नंबर सी में है पहला और तीसरा एंड ऑप्शन नंबर डी में है तीसरा और चौथा। इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी तीसरा और चौथा, यानी जो इतिहास का दर्शन एवं सामाजिक इतिहास का दर्शन दर्शन एवं सामाजिक सर्वेक्षण। समाजशास्त्र के आविर्भाव के मूल में अठारहवीं सदी के यूरोप की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और बौद्धिक पृष्ठभूमि का महत्वपूर्ण हाथ था। इसमें प्राथमिक रूप से औद्योगिक क्रांति तथा फ्रांस की क्रांति का विशेष योगदान था। सामाजिक कारक सामाजिक कारक के रूप में फ्रांसीसी क्रांति और औद्योगिक क्रांति ही बौद्धिक कारक को आगे निर्धारित करता है। समाजशास्त्र उद्भव उद्भव में बौद्धिक स्रोत का विशेष योगदान रहा है। इसके अंतर्गत सामाजिक सर्वेक्षण पद्धति, सांख्यिकीय पद्धति, ऐतिहासिक पद्धति इत्यादि अनेक पद्धतियां आती हैं। कभी कभी क्वेश्चन में ये भी पूछा जाता है कि समाजशास्त्र का उद्भव या फिर समाजशास्त्र का जन्म किस कॉन्टिनेंट में हुआ था, तो समाजशास्त्र का जो जन्म है वो यूरोप कॉन्टिनेंट में होता है और इसका जो विकास है वो अमेरिका कॉन्टिनेंट अमेरिका कॉन्टिनेंट में इसका विकास देखा जाता है और इसका जन्म यूरोप कॉन्टिनेंट में इंग्लैंड की क्रांति या फिर औद्योगिक क्रांति व फ्रांस की क्रांति के साथ साथ समाजशास्त्र का जो है स्टार्ट हो जाता है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य का केंद्र बिंदु है। ऑप्शन नंबर ए है घटित सामाजिक घटनाओं का विन्यास, ऑप्शन नंबर बी है व्यक्तित्व पर सामाजिक घटनाओं का प्रभाव, ऑप्शन नंबर सी है मनुष्यों की मानसिक प्रक्रियाएं एंड ऑप्शन नंबर डी है व्यक्तियों के मध्य संबंधों के प्रतिमान। व्यक्तियों के मध्य संबंधों के प्रतिमान। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी व्यक्तियों के मध्य संबंधों का प्रतिमान, यानी समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य का केंद्रीय बिंदु व्यक्तियों के मध्य संबंधों के प्रतिमान है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में समाजशास्त्र शब्द का प्रतिपादन हुआ? Option number A England, option number B है संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन नंबर सी है France and option number D है जर्मनी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी फ्रांस। समाजशास्त्र शब्द का प्रतिपादन फ्रांस में हुआ। प्रत्यक्षवाद और प्रत्यक्षवादी दर्शन के जन्मदाता अगस्त काम्टे को समाजशास्त्र का पिता कहा जाता है, जो फ्रांस के निवासी थे। काम्ट ने ही sociology शब्द की रचना वर्ष कब किए थे? 1838। sociology शब्द की रचना वर्ष 1838 ईस्वी में की थी। यद्यपि वे ही पहले व्यक्ति नहीं थे जिन्होंने समाज के बारे में समाजशास्त्रीय ढंग से सोच विचार किया। इनसे पूर्व सेंट साइमन भी इसी ढंग से समाज के बारे में सोच विचार कर रहे थे, जिनके विचारों का उन पर निश्चय प्रभाव पड़ा या निश्चित रूप से कांट पर सेंट साइमन के विचारों का जो है प्रभाव पड़ा। उन्होंने गणित शास्त्र को प्रथम और समाजशास्त्र को सबसे अंतिम स्थान दिया। उन्होंने समाजशास्त्र को सभी विज्ञानों की महारानी यानी अगस्त काम्टे, जिन्हें फादर ऑफ sociology के रूप में जाना जाता है, ये sociology को सभी विज्ञानों में महारानी, जो सभी विज्ञानों की महारानी जो है वो किसे माने हैं? sociology के माने हैं, sociology के माने हैं। इन्होंने जो है एक समाजशास्त्र का एक या मतलब किस विज्ञान का क्रम जो है सबसे पहले कौन होता है, इसके बाद कौन होता है, इस, इस क्रम में जो अगस्त काम्टे हैं वो गणित विज्ञान को या गणित शास्त्र को सबसे पहले रखते हैं। वहीं सबसे लास्ट में अगर बात करें समाजशास्त्र यानी सबसे प्राचीनतम विज्ञान कौन सा है, वो गणित है, और सबसे नवीनतम विज्ञान के रूप में कौन है, समाजशास्त्र विषय है। ये किसके द्वारा डिवाइड किया गया है? ये sociology के फादर अगस्त काम्टे के द्वारा ये डिवाइडेशन देखा गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र का कौन सा उपागम सामाजिक व्यवस्था से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है अंतःक्रियावादी, ऑप्शन नंबर बी है संघर्ष, ऑप्शन नंबर सी है प्रकार्यात्मक एंड ऑप्शन नंबर डी है सैद्धांतिक। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्रकार्यात्मक। समाजशास्त्रीय अर्थ में किसी भी व्यवस्था या प्रणाली की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु जो भी गतिविधियां यानी क्रियाकलाप की जाती है उन्हें प्रकार्य कहा जाता है। समाज की समस्याओं का अध्ययन वैसे तो प्राचीन काल से ही होता आ रहा है, लेकिन समाज के क्रमबद्ध अध्ययन के लिए समाजशास्त्र विषय के उदय को अधिक समय नहीं हुआ, इसलिए इसे नवीन सामाजिक विज्ञान के रूप में माना जाता है। सम, इसका यानी जो सामाजिक व्यवस्था है उसका संबंध किससे है? प्रकार्यात्मक, यानी सम, जो समाज में जो व्यवस्था स्थापित है उसके लिए कौन सी उपागम जिम्मेदार है, तो वो है प्रकार प्रकार्यात्मक। यानी सोसाइटी में जो भी जो कुछ भी एग्जिस्ट कर रही है उन सब का कुछ ना कुछ कार्य है, वो अपने कार्य को करते हैं, इसीलिए सोसाइटी एग्जिस्ट या सोसाइटी स्टेबल है, यानी सामाजिक व्यवस्था इसी के चलते बनी हुई है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ है ऑप्शन नंबर ए वैज्ञानिक अध्ययन, ऑप्शन नंबर बी है समाज का अध्ययन, ऑप्शन नंबर सी है समाज विज्ञान एंड ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी समाज का विज्ञान। समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ यानी अपने शाब्दिक अर्थ में समाजशास्त्र का अर्थ है समाज का विज्ञान, परंतु समाज के बारे में समाजशास्त्रियों के भिन्न भिन्न मत हैं, इसलिए समाजशास्त्र को भी उन्होंने भिन्न भिन्न स्वरूपों में परिभाषित किया है। किसी ने समाजशास्त्र को समाज का या सामाजिक संबंधों के जाल के रूप में परिभाषित किया है, तो किसी ने किसी तरह से समाजित किया, किया है, लेकिन इसका जो शाब्दिक अर्थ है वो समाज का विज्ञान है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समाजशास्त्र के उद्भव व समाजशास्त्र के उद्भव का प्रमुख कारक नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है औद्योगिक क्रांति, ऑप्शन नंबर बी है प्रबोधन, ऑप्शन नंबर सी है वैश्वीकरण एंड ऑप्शन नंबर डी है फ्रांसीसी क्रांति। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वैश्वीकरण। जो वैश्वीकरण है ये समाजशास्त्र के उद्भव का प्रमुख कारक नहीं है। उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो ये 1991 से स्टार्ट हुआ था, लेकिन जो समाजशास्त्र है इसका उद्भव इंग्लैंड में जो इंग्लैंड में जो औद्योगिक क्रांति हो रही थी, प्रबोधन और फ्रांसीसी क्रांति 1789 की फ्रांसीसी, इन सभी को देखते हुए अगस्त काम्टे के द्वारा समाजशास्त्र का यानी समाज में जो परिवर्तन हो रहे थे उसके सम, उसके अध्ययन हेतु वैज्ञानिक तरीके यानी समाजशास्त्र की, की स्थापना की गई। तो समाजशास्त्र के उद्भव में औद्योगिक प्रबो औद्योगिक क्रांति, प्रबोधन व फ्रांसीसी क्रांति, इन तीनों का योगदान है, लेकिन वैश्वीकरण ये बाद की संकल्पना है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाजशास्त्र के संस्थापक कौन है? समाजशास्त्र के संस्थापक कौन है? इसका राइट आंसर, इसका ऑप्शन नंबर ए है Herbert Spencer, option number B है Auguste Comte, option number C है Max Weber and option number D है डेविस किंसले। कौन है? किंसले डेविस है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number B Auguste Comte, option number B Auguste Comte. समाजशास्त्र के संस्थापक अगस्त काम्टे हैं। इन्होंने 1838 ईस्वी में सर्वप्रथम समाजशास्त्र शब्द का प्रयोग किया। काम्टे ने प्रारंभ में इसे सामाजिक भौतिकी, किसे सामाजिक, पहले सामाजिक भौतिकी नाम से इसे जाना जाता था, लेकिन 1838 ईस्वी में अगस्त काम्टे के द्वारा इसे समाजशास्त्र नाम दिया गया है। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1876 ईस्वी में अमेरिका की एल विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र का अध्ययन किसके निर्देशन में आरंभ किया गया? ऑप्शन नंबर ए है E E Burjeel, option number B है E Burgess, option number C है E W Small and option number D है जी समनर। इसका राइट आंसर होगा option number D G Sumner. वर्ष 1876 ईस्वी में अमेरिका के एल विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र का अध्ययन जी समनर के निर्देशन में आरंभ हुआ, आरंभ किया गया। वे अपने जीवन के अंतिम दो वर्ष में अमेरिकी समाजशास्त्र परिषद के अध्यक्ष भी रहे। जी समनर अपने जीवन के अंतिम दो वर्ष जो है अमेरिकी समाजशास्त्र परिषद के अध्यक्ष भी रहे। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन गलत है? निम्न में से कौन सा गलत है? ऑप्शन नंबर ए है समाजशास्त्री मूल्यों को तथ्यों के रूप में मानते हैं। ऑप्शन नंबर बी है समाजशास्त्र उन्मुखता में गैर भाग्यवादी होता है। ऑप्शन नंबर सी है समाजशास्त्र विशिष्ट अर्थ रखता है, ना कि समान अर्थ। एंड ऑप्शन नंबर डी है समाजशास्त्र नैतिक अधिमानों को अभिव्यक्त करते हैं। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर क्या होगा? आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। फ्रेंड अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल में नए हैं तो नए चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching my video. जय।